हेलो फ्रेंस नमस्कार एजुकेशन लवर विपीन में आपका स्वागत है इस वीडियो में हम लोग ससी जीडि के ओफिशल पेपर का अध्यान करेंगे आज का जो सेट होगा वह सेट नमर चौटा होगा यानि इससे पहले हम लोग तेरा सेट का अध्यान कर चुकी है अगर आपने नहीं देखा है तो वीडियो के इस प्रेशर में प्लेलिस्ट का लिंक दिया हुआ है वहां से एक एकर करके देख सकते हैं हमारा टार्गेट है टूटल 63 सेट का कंप्लीट करने का क्योंकि 2020 में जो इजाम हुआ था यसा से जी सब्सक्illi करें करीं के इस विडियो में हम लोग कुल 5 प्रसंदों का आध्यन करते हैं इसमें 25 प्रसंद जी के प्रसंद होते हैं जबकी 25 प्रसंद हिंदी के प्रसंद होते हैं आज का जो पेपर है वह साथ दिसम्बर साथ दिसम्बर 2021 का पेपर है और यह पेपर फर्स्ट सिप्ट में हुआ है तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि किस टाइक के प्रसन पूछे गए हैं पाहला परसन है ड्यास एक भारत्य अमिर्की पेशेवर पहलमान है जो गरेट खली के नाम से प्रसिद हैं तुझका सही जवाओ जगा दलीप सिंग राना एक भारतिय अमेरिकी पेसेवर पहलोमान है जो दाकरेट खली के नाम से परसीद है बार में बिरिक्स सम्मेलन दोहरबीज की मेजवानी निमलिकित में से किस देश ने की थी तुझका सही जवाओ जगा रूस बार में बिरिक्स सम्मेलन दोहरबीज की मेजवानी किस देश ने की थी रूस ने की थी अठार्मी सतावदी के भारतिय युद्धू के संदर में पैदल सेना के सहिने को द्वरा इस्तमाल की जाने वाली भारी बंदू को निवन में से क्या कहा जाता था तो इसे कहा जाता था मस्कट सूचना का अधिकार अधिनियम 25 DU절 को छोड़कर संपूर्ण भारत में लागू हुआ तो इसका सही जवाब हो जाएगा जम्मू कस्मी सुचना कादिकार कब आया 2005 में आया और जब आया तो वहां इसमें जम्मु कसमरी छोड़कर संपुर्ण भाग में लागो किया था उस समय जम्मु कसमरी क्यों नहीं लागो हुआ था क्योंकि 370 के करण आर्टिकल 370 के करण वहां उसराज का विशेश दर्जा मिला था लेकिन अब वो विशेश दर्जा नहीं है तो अब हर एक जगा लागो हुआ क्योचन नमर पांच है ड्यास एक ब्यापक पद है जिसमें सरीर के भीतर गटित होने वाली सभी रसाइन का बिगरिया सामिल है पत्रफम आधुनिक खेलो की शुरूआत 6 अपरेल 1896 को ड्यास में हुई ती नमर पांटिक खेलो की शुरूआत 6 अपरेल 1896 को ड्यास में हुई ती ग्यानपिट पुरुषकार में क्या दिया जाता है? ग्यानपिट पुरुषकार में दिया जाता है एगार अला का नगल पुरुषकार प्रसंसा पत्र और देवी स्वर्षति की कांस परतिमा बयो बिदरता में मानव ड्यास की समंजन सक्ती छीन हो जाती है तो इसका सही जबा हो जाएगा आँख बैवो बिरिता में मानव की आँख की समंजन छमता छीन हो जाती है कोलान लू निर्थ का परदसर निमलेखित में से किस राज में किया जाता है आन परदेश में किया जाता है कि 1920 के दसक के शुरुवात में एक उग्रवादी गुरिला आंदुलन आन परदेश की डिस फैल गया था तुझका सही जवाब हो जाएगा गुडेम फैल गया था आन परदेश की गुडेम फैल गया था पंजाब का निमलगित में से कौन सा त्यवार पारनिपिक रूप से रवी फसलों की कठाई से संबनित है वैसाखी रवी फसलों की कठाई से संबनित है इंडियन प्रिमियर लीग जनी आईपीयल में 5000 रन पूरे करने वाला पहला विदेशी खिलाडी कौन बना तुझका सह इजवाव जगा डेविड वार्नर बयोम मित्र जो जनबरी दोहरबीस में खबरों में आया एक ड्यास है यह है इस्रू द्वारा विक्षित हिूमनौाइड रोबर्ट बयोम मित्र दिल्ली के सुल्तानों के सासनकाल के दोरान एक पांडू लिपी तयार करने के लिए चार चरण अवस्क होते थे निमलिखित में से काउं सा चरण उनमें से नहीं था तो यह पाठ को संपादित करना यह नहीं था जोकि पाठ लेखा बंध या वाइडनिंग करना मात्पून दो और अन्सों को जिनित करने के लिए सोना पिघेट लाना है असोग चक्र से समानित होने वाली पर्थम भारतिय महिला कौन है असोग चक्र से समानित होने वाली पर्थम भारतिय महिला है निर्जा बनोट भारत के निमलिखित में से काउंस राज में सोने के बंडार हैं तो भारत के ये हैं करनाटक राज में सोने के बंडार निमलिखित में से क्या पदार्थ का एक उधारण नहीं है गुरुतुभ पदार्थ का एक उधारण नहीं है जिब कि बादल आग और बारिश की बूंदी एक पदार्थ है भारत की जनगर्ना 211 के अनुसार बिहार डियास की साष्टा दर्ज के साथ सबसे कम साक्षर ताज है इसका सही जवाव जगा 63.182 निमलिकित में से किस योजना के ताहद भारत सरकार ने हक्टूवर 22 में संपती काड का भाउतिक विद्रन शुरू किया है सही जवाव जगा गरामीन छेतरों के गाउं का सरवेच्छन और तातकालिक परदोकी के साथ गाउं की मैपिन निमन में से कौन पूर्वी बंगाल के एक वकील थे जो असहयोग आंदुलन में सबसे पिसे शुरूब से सकडिया थे सही जवाव जगा चितरंजन दास भारतिय संबिधान के किस भाग में राषपती के चुनाब से सम्मधित नियमों कावरन किया जाता है सैंसी कि इसे वाग पहुचा में भार्तिया संभीधान के किस भाग में राजपतीके चुनार्प से संब्ध में नियम का भून किया जाता है तो और थिट्थू स्थिट रमग अभ्यारन कहुँ इस्थित है रने अच्छी करनाटक ने स्थित भारतिय गंतंद्र के विदेश मंद्री ड्यास ने 16 सितंबर 22 को वीडियो कंफ्रेंसिंग की माधियम से बैठा किया जागता की तो यह सही ज़ा एस जैसंकर यह पुराना क्रेंडर फिर्स है जीडीपी अप अस्फिती कारक को ड्यास बुल अस्पिती कारक भी कहा जाता है तो सही जबाज़ाएगा अंदर नहींत जीडीपी का परमुख उप्यों क्या है जीडीपी का परमुख उप्यों है किसी देश की अर्थवस्था कि एस्षिति का आगलन करना अब ये थे 25 प्रसन जीके के प्रसन अब जो 25 प्रसन होंगे वो हिंदी के प्रसन को देखेंगे अब जो रिखांकित है उहां पर गलत है तो उसके अस्थान पर सही क्या होगा वो भरना है आपको तुम इस मुल से खरीज सकते हो तो इसका सही जबा होगा इस मुल पर इस मुल से नहीं हो इस मुल पर खरीज सकते हो अजाका मिलों सब्द क्या हो जाएगा कि एक we're कर दिया हुआ इसके चार खंड दिया हुआ है इसमें से कौँंसा जलत है वह बताना है अगर गलत नहीं है तो इसके चौठे जवाब देना है तुम्हारे से कोई काम नहीं उसकता तो तुम्हारे से नहीं यह गलत है पहला स्ता तुम से कोई काम नहीं हो सकता ऐसा होना चाहिए था सही बरतनी वाले सब्द का चैन करें तो यह उत्क्रिष्ट सही है बागी बाद यह गलत है है रंग लाल निम्रे चार बिकल में उस बिकल पैचन के मुहावरे का अर्थ करता है इस रंग लाना रंग लाने का अर्थ है प्रभाव उत्पन करना मुझे ड्यास है आपकी दावत में समलित नहीं हो पाऊंगा मुझे खेद है कि आपकी दावत में समलित नहीं हो पाऊंगा सही वरतनी वाले सब्द का चेहन कीजिए तो यहाँ पदार्थ जो है यह सही है हिमालय का समनार्थी सब्द क्या हो जाएगा हिमालय का समनार्थी सब्द हो जाएगा नाग राज राम खूब कसरत करता है ड्यास वह पहलमान बन जाएगा तो ताकि वह पहलमान बन जाएगा राम खूब कसरत करता है ताकि वह पहलमान बन जाएगा छाती का विलोम सब्द क्या हो जाएगा? छाती का बिलोम सब्द हो जाएगा निश्चल दाहिना हात होना का मुहावरा का अर्थ हो जाएगा बहुत सहायक होना किसी के पीछे पीछे चलने वाला वाक्यांस के लिए एक सब्द होगा अनुगामी किसी के पीछे पीछे चलने वाला का अर्थ हो जाएगा अनुगामी अनन्त किसका परियावाची है अनन्त परियावाची है अकास का अकास का परियावाची क्या है अनन्त इस रोजनी नाईडू जो अदिखी यहां पर जो अंडर लाइं चीया हुआ घलत है तो उसको सही करना है सरोजनी नाईडू भारत की कोकिला कहा जाता थी सिकारी ने सेर पर गोली चलाया डूरल थोट्राना है सिकारी ने सेर पर गोली चलाया तो यहां टोटी है गोली चलाया पर गोद लिया पुद्र को कहते हैं दत्तक पुद्र नीची दिये वाक्यांज के लिए एक सब्द दिये हुए अनिक सब्दों के लिए एक सब्से सम्बंत प्रसने जो निगासीय परे हो उसे कहा जाता है परूच ड्यास भविष की ओर बरना चाहिए तो उज्वल भविष की ओर बरना चाहिए दिये गए वाकिक के किस भाग में तुरूटी है आईसे इस्थिती में कुछ काम नहीं हो सकता तो आईसे इस्थिती यहां तेक इस्थिती यह गलत है आईसे इस्थिती सने सने उसकी दिशा बिगरती गई तो दिशा नहीं होगा यहाँ पर यहाँ पर दसा होगा सहे से उसकी दसा बिगरती गई अब गाद्यांस दिया होगा है तो उसका खाली अस्थान दिये होएं उसमें खाली अस्थान को भरना है हमें बिचार नहीं चाहिए ड्यास हमारे पास बहुत हैं अब है खाली अस्थान दो के लिए क्या आए जाएगा हमें बिचारों को ड्यास करने वाले लोगों की आप सकता है हमें बिचारों को कार्यानवित करने वाले लोगों की आप सकता है अब गादियां के खाली स्थान तीन में क्या आए जाएगा इंजिनेरियों, मिष्टियों, कलाकारों, करेगरों की जो देश का ड्यास कर सके तो निर्मान कर सके खाली स्थान चार में क्या आए जाएगा खाली स्थान चार में आजाएगा हमें ड्यास की जरूरत है तो हमें उद्धमियों की जरूत है अब खाली इस्थान पांच में भरना है उद्ध्योग ड्यास की जरूरत है उद्ध्योग धंदों की जरूरत है तो इस वीडियो में इतना ही फिर मिलते हैं नेस्ट वीडियो में और नेस्ट वीडियो में हम तो लाइक कीजिए और चेनल परने हैं तो सब्सक्राइब कर जीजिए सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को जरूर दबएएगा ताकि दूसरा वीडियो जब अपलोड होगा यानि 15 मां से तो आपको नौट को एक सिसन मिल जाएगा धन्यवाद नमस्कार बंदे मा कर दो दो आदो आदरो झादरम यानि 15 क कर दो हो झाद का झार्म यानि 15 क कर दो है।